हाई, Welcome to my channel, इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे एंगल सम् प्रपर्पर्टी इसमें जो है हम किवर्ल क्वारी बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, क्वारीलेंटेरल के जो एंगल सम् प्रपर्पर्पर्टी होती है वो पढ़ेंगे क्योंकि आप triangle का पढ़ चुके है 180 degree होता है some of all angles of triangle is 180 degree ठीक है तो यहाँ पर NCRT में आपको 1, 2 ऐसे करके दिया हुआ है 1, 2 and यहाँ पर 3, 4 यह जो दिया हुआ है अलग-अलग तरीके से इसको प्रूव करने का जो method वो हम सब अलग-अलग parts में discuss करेंगे तो इस part में जो है हम क्यों discuss करेंगे इस 1 को मतलब यहाँ पर जो यह 1 दिया हुआ है ठीक है take an equal lateral ABCD and divide it into two triangles मतलब कि proof है actually यह जो है first जो दिया हुआ है यह proof है कि कैसे हम यह proof करेंगे कि एक quad lateral के 4 angles का sum जो होता है वो 360 degree होता है how will you prove this चली हम proof करते हैं पहले इस part में और जो next part में जो भी दिया हुआ है हम अलग-अलग parts में next parts में solve करते रहेंगे आपको ठीक है सब बताएंगे आपको चली यहाँ पर पहले-पहले हम इसको catch कर लेते हैं और हम यहाँ से कर लेंगे तो इतना सही है तो हम लोग जाना चाहते हैं new page पर तो यहाँ पर आप देख सकते हैं और इसको मैं यहाँ रख लेता हूँ अब इसी को देख करके हम जो है प्रूफ करेंगे आपका angle sum property यहाँ तो यहाँ पर हम कर देते हैं प्रूफ राइट ओके समझेगा ध्यान से आप हमने क्या किया है कि पहले एक quadrilateral खीच लिया ठीक है ABCD और ABCD में हमने एक diagonal खीचा हुआ है A से C तक ठीक है एक diagonal है AC और यह AC क्या कर रहा है कि इस quadrilateral को दो equal भागों में डिवाइड कर दिया है ठीक है प्रूफ हमें प्रूफ करना है एंगल A एंगल A प्लस एंगल B प्लस एंगल C प्लस एंगल D इस इक्वल टू 360 डिगरीज हमें यह प्रूफ करना है तो हमने क्या गिया है पहले AC जोइन कर दिया A से C मतब diagonal लिखी चलिया जिससे की जो है दो triangle मिल चुके है पहला triangle क्या है यह वाला पहला triangle है ठीक है आप यहां पर देख पा रहोंगे यह first triangle है और यह दूसरा triangle है ACD इसका नाम रहेगा यहां से int triangle int triangle ACD या फिर ADC भी बोल सकते हैं int triangle ACD ACD में क्या मिलेगा we know that sum of all angles of a triangle ACD is equal to 180 है कि नहीं int triangle ACD में क्या मिल जाएगा मिलेगा यह angle 1 है ACD में जो पहला यह angle है वह angle 1 है जो आपको यहां से आप दिखेगा यह जो है angle 1 है और यह angle 2 है और यह angle 3 है इन तीनों का जो sum होगा वो कितना होगा 180 तो वह हम यहां पर लिखने वाले हैं तो angle 1 plus angle 2 plus angle 3 is equal to 180 degrees right also also int triangle int triangle ABC इस वाले में ठीक है int triangle ABC के मिलेगा angle 4 plus angle 5 plus angle 6 ठीक है आप यहां पर देख सकते हैं यह angle 4 यह वाला angle angle 4 and angle 5 and angle 6 इन तीनों का जो sum होगा वो भी plus angle 5 plus angle 5 plus angle 6 is equal to 180 degrees तो हमसे कुछ नाम लेते हैं पहले बाले का हम equation देते हैं first this is second ठीक है तो हम यह करेंगे दिखेंगे आपर हमें यदि हम इन दोनों को add कर दें हमें दोनों triangle के angles को add कर दें तो क्या मिलेगा वो ही हम देखना चाहते हैं तो हम लिख देंगे adding adding first and second ओके तो यदि हम add करेंगे तो मिलेगा हमें angle 1 plus angle 2 plus angle 3 मतलब यह बाला जो है left hand side का इसको add करेंगे plus इसको add कर देजे angle 4 plus angle 5 plus angle 6 is equal to इधर भी add करना पड़ेगा तो 180 plus 180 ठीक है अब यहां पर ध्यान दिजेगा यह जो 2 और 5 है ध्यान दिजेए यदि हम इस 2 और 5 को तुरा समय रोज को यहां पर erase कर लेते हैं कुछ तो यहां पर मिलेगा आपको 2 और 5 को युदि हम add कर दें तो यह जो पूरा angle है 2 और 5 कितना है c है है कि नहीं यह पूरा angle कितना है 2 और 5 c है तो हम यहां पर लिख सकते हैं एक bracket में यहां पर कि since खेर इसकी कि आगे लिख देंगा सही रहेगा यहां पर लिखते हैं since angle 2 plus angle 5 is equal to angle c और angle 1 plus 4 is equal to यहां देखिए यह जो पूरा angle है angle 1 और 4 का जो sum होगा angle 1 plus angle 4 is also equal to angle a तो यह हमें पता होना चाहिए तो हम क्या करेंगे कि यहां पर जो भी दो angles ऐसे हैं उनको हम अलग-अलग ले लेंगे यहां पर तो angle 2 plus 5 2 और 5 को हम एक साथ लिख देंगे उसके बाद angle 1 and 4 angle 1 and 4 angle 1 angle 1 और angle 4 इनको एक साथ लिख देंगे ठीक है तो हमें में लेगा angle 1 plus angle 4 plus angle 3 ठीक है angle 1 plus angle 4 plus angle 3 plus angle 3 okay plus angle 3 plus angle 5 plus angle 2 ठीक है angle 2 plus angle 5 इसको हम रेडम रखते हैं angle 2 plus angle 5 ठीक है इनको हमने एक grouping किया हुआ है इसको इसमें और इन दोनों को एक साथ प्लस angle 6 is equal to इस इन दोनों को आइड करेंगे तो मिलेगा 360 degrees तो अब देखे इन दोनों को आइड करने पर क्या मिलेगा 1 plus 4 angle A मिलेगा तो यहां पर सकते हैं angle A so it implies we can write it here angle A this is angle A plus angle 3 क्या है angle 3 जो है angle D है तो angle D को हम बाद में लिखेंगे पहले हम angle B लिखते हैं angle B कौन सा है angle B आपको 6 है तो हम इसको यहां पर लिखते हैं पहले angle B plus यह जो है 2 plus 5 यह angle C है है कि नहीं हम यहां पर लिखा है angle 2 plus angle 5 is angle C so we have angle C plus और यह जो बचा हुआ है 3 जो कि angle D है angle D is equal to 360 degrees तो हमने यह प्रूव कर लिया है कि A B C D का जो सम होता है वो होता है 360 degrees तो यहां पर लिखते हैं कि hence proved यदि आपके exam में आता है कि prove that sum of all the 4 angles of quadrilateral is equal to 360 degrees तो आप ऐसे ही करेंगे तो इस वीडियो में इतना ही कि हम एक point पर join करते हैं सारे angles को तो यह actually में उस point के 4 तरफ यह cover कर लेता है मतलब कि इन 4 angles का sum होगा वो 360 degrees होगा ही होगा तो हम इसको बताएंगे आपको सच में आप part next जोड़ी देखेगा ताकि आपको यह बात ही समझ में आ जाए इन चैटी जो बो कह रहा है Thank you so much for watching